हेलो दोस्तों, akanksha 40 के एग्ज़ाम के लिए मॉडल प्रश्न पत्र का ये सेट टू है, ये Biology का सेट है। सभी सवाल सिलेक्टेड है, अच्छे लेवल के हैं और एग्ज़ाम में पूछे जाने योग्य हैं, तो इसको देख कर ही आप लोगों को परीक्षा में जाना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। एक बार डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको क्लास इलेवन के आर्ट्स और साइंस वालों को ग्रुप का लिंक दे दिए हैं। आप जिस भी स्ट्रीम से हो, चाहे आप अलेवंथ में साइंस ले रहे हो या फिर आर्ट्स ले रहे हो, तो आप अपने ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला देखिए, यहाँ पे सवाल में आपसे पूछा गया है कि प्रकाश संश्लेषण का प्रथम चरण क्या होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा एटीपी का संश्लेषण, ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बयासी की बात करेंगे तो आहार नाल के किस भाग में पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है, तो आहार नाल का वो कौन सा भाग होता है, तो वो छोटी आंत होती है, याद रखना है सभी को। क्वेश्चन नंबर आते हैं तिरासी पे। तिरासी में आपसे कहा जा रहा है कि जड़ द्वारा जल का अवशोषण बढ़ता है, तो जल के द्वारा जो जल का अवशोषण जो होता है वो कहाँ बढ़ेगा, तो वाष्पोत्सर्जन की वृद्धि द्वारा बढ़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग चौरासी पे। क्वेश्चन नंबर चौरासी में आपसे कह रहा है कि कोशिका द्वारा ऊर्जा की खपत का तथा साधारणतः सांद्रित प्रवणता प्रवणता पर जल का अंतर्ग्रहण परिघटना क्या कहलाती है, तो ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी सक्रिय अवशोषण। क्या कहलाएगा, सक्रिय अवशोषण। क्वेश्चन नंबर आते हैं पचासी में आपसे कह रहा है दूध का स्रावन किस विधि किसके द्वारा कायम रहता है, तो ये जो कायम रहता है वो कायम रहता है प्रो प्रोलैक्टिकन, है ना, लैक्टिन, प्रोलैक्टिन, ठीक है, याद रखिएगा। अगर आपको हिंदी पढ़ने में दिक्कत होती है तो आप अंग्रेज़ी से भी नाम याद कर सकते हो कि अंग्रेज़ी में आसान होता है पढ़ना। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग छियासी में कह रहा है कि मस्तिष्क तथा स्पाइनल कॉर्ड में रहता है, क्या रहता है, तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम। क्या रहेगा, central nervous system, option number तीन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं चौरासी पे। चौरासी पे कह रहा है कि प्रमस्तिष्क गोलार्ध केंद्र है किसका, आपको बतानी है, तो राइट आंसर हो जाएगा सोच का, यानी कि थिंकिंग का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं अठासी पे। क्वेश्चन नंबर अठासी में कह रहा है कि अंतःस्रावी ग्रंथियां वे हैं जिनके स्रावन रहता है, कहाँ रहता है आपको बतानी है, तो राइट आंसर हो जाएगा रक्त में। कहाँ रहता है, रक्त में रहता है। उनासी में देखिए कह रहा है आपसे कि निम्न में से किसी हार्मोन का स्रावन नहीं करता है, कौन किसी भी हार्मोन का स्रावन नहीं करेगा वो आपको बतानी है, तो प्लीहा, ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर नब्बे पे आइए, कह रहा है आपका जिब्रेलिन उद्दीपन करता है, उद्दीपित करता है, आपको बताना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, इंटरनोड का दीर्घकरण को। किसको करेगा, इंटरनोड का दीर्घकरण को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइन्टी वन पे, कह रहा है कि ब्रायोफिलम पुनरुद्धि पुनरुत्पादित होता है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, वनस्पति कली से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं बानवे में आपसे कहा जा रहा है कि एक माली गुलाब के पौधे के तनों को काटकर बोता है, ये परिघटना क्या कहलाएगी, तो ये जो परिघटना कहलाएगी ये कहलाएगी ग्राफ्टिंग। क्या कहलाएगा, ग्राफ्टिंग कहलाएगा।
क्वेश्चन नंबर आते हैं 93 पे कहा जा रहा है कि मानव में अंडाणु का प्रजनन होता है। ये जो मानव होते हैं, जो इंसान होते हैं, इसमें अंडाणु का जो प्रजनन होगा वो फैलोपियन ट्यूब में होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर आते हैं 94 पे कहा जा रहा है कि तना के कटाव का उपयोग साधारणतः डैश के प्रवर्धन के लिए होता है। तो किसके प्रवर्धन के लिए होगा? तो गन्ना, है ना। क्वेश्चन नंबर आते हैं 95 में आपसे कह रहा है कि गर्भाशय भित्ति से जुड़ा हुआ डिस्क जैसी संरचना जिसके दूसरा भाग अम्बिलिकल कॉर्ड से जुड़ा होता है, ठीक है, अम्बिलिकल है ना, इसको बोलेंगे हम लोग अम्बिलिकल कॉर्ड से जुड़ा होता है, क्या कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर तीन, प्लेसेंटा कहलाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 96 में कहा जा रहा है आपसे युग्मक रहता है, युग्मक में क्या रहता है आपको बताना है। तो यहाँ पर रहता है जीन के मात्र एक एलिल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 97 में कह रहा है समजात अंग का उदाहरण क्या होगा? तो समजात अंग का जो उदाहरण होगा, हमारी बाहरी बाँह, कुत्ता का अगला पैर, हमारा दांत, हाथी का दांत, आलू तथा घास का धावक, तो हो जाएगा इनमें से सभी ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 98 में कह रहा है कि ऊर्जा का सबसे सुरक्षित स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का जो सबसे सुरक्षित स्रोत है वो है सौर ऊर्जा। क्वेश्चन नंबर 99 पे आते हैं, कह रहा है नाभिकीय रिएक्टर में द्रव सोडियम धातु प्रयुक्त होता है। तो 99 का जो आंसर हो जाएगा शीतलक के रूप में, क्या हो जाएगा? शीतलक के रूप में होता है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हंड्रेड में कह रहा है आपसे कि निम्न में से कौन जैव भार ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो कौन नहीं है इसमें? तो नाभिकीय ऊर्जा नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 101 में कह रहा है वृक्षों की घटती संख्या के कारण क्या हो सकता है? तो वृक्षों की घटती जनसंख्या के कारण वर्षा में कमी हो सकती है। क्वेश्चन नंबर 102 पे आइए, कह रहा है कि निम्न में से कौन बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट है? तो कौन होगा इसमें? राइट आंसर हो जाएगा मवेशियों का गोबर। क्वेश्चन नंबर आते हैं वन हंड्रेड थ्री में परितंत्र में आते हैं, तो परितंत्र में कौन कौन आएगा आपको बताना है। राइट आंसर हो जाएगा हरा पौधा, जंतु, अपघटक तथा अजैव परिवेश, ऑप्शन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर आते हैं 104 पे कह रहा है कि किसी परितंत्र में मिलते हुए जानवर एक साथ कहलाते हैं, क्या कहलाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा उपभोक्ता जीव। क्वेश्चन नंबर आते हैं वन फाइव में, प्राथमिक अथवा प्रथम श्रेणी उपभोक्ता क्या कहलाते हैं? तो ये जो कहलाएंगे हर्बीवोर कहलाएंगे, क्या कहेंगे? हर्बीवोर। क्वेश्चन नंबर आते हैं वन जीरो सिक्स में कहा जा रहा है निम्न में से कौन खाद्य श्रृंखला बनाता है? तो कौन खाद्य श्रृंखला बनाएगा? तो घास, बकरी और मानव, ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर आते हैं वन जीरो सेवन में कह रहा है हमें जैव विविधता का संरक्षण क्यों करना चाहिए? तो हमें जैव विविधता का संरक्षण करना चाहिए, विविधता की कमी से पर्यावरण स्थिरता में कमी होगी, इसलिए जो हमें करना चाहिए, या फिर ऑप्शन ए या फिर ऑप्शन सी, एक और दोनों होगा, तो दोनों हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर 108 पे आई, कह रहा है कि किसी झील का जल हरा होने का क्या कारण है? कोई झील है उसका जल क्या हो गया है, हरा हो गया, इसका कारण होगा काई। क्वेश्चन नंबर आते हैं 109 पे, कह रहा है कि आ, मानव शरीर में पसलियों की संख्या होती है कितनी, आपको बतानी है। तो मानव शरीर में जो पसलियाँ होती है वो 24 होती है, 12 जोड़ी बोलेगा तो 12। निम्न पौधों में कौन हवा से वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिर कर सकता है? तो कौन करेगा? तो मटर करेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर और ट्रिपल वन पे आते हैं, कह रहा है अफीम प्राप्त होता है किससे, आपको बतानी है। जो अफीम है वो अफीम पॉपी के बीज कैप्सूल से, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग, निम्न में से किसमें कोबाल्ट है, आपको बतानी है। तो कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन बी ट्वेल्व में। अच्छा सवाल है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आते हैं वन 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 थ्री पे, कह रहा है कि कॉलेरा बेसिलस की खोज किया था किसने, आपको बतानी है। राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट कॉक ने। नेक्स्ट है आपका one one four, penicillin antibiotic की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो पेनिसिलिन एंटीबायोटिक की खोज का श्रेय जाता है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को, याद रखना है। अलेक्जेंडर मनुष्य में अल्जाइमर है, अलेक्जेंडर नहीं है। अल्जाइमर रोग डैश के कारण अपभ्रंश अभिलक्षण है, किसके कारण होता है यह बताना है आपको। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शंस नंबर दो हो जाएगा ना, क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, तंत्रिका कोशिका, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वन वन सिक्स में आपसे कहा जा रहा है परासरण अर्धपारगम्य झिल्ली के आर पार डैश जल का मार्ग है। राइट आंसर हो जाएगा जल के अणुओं के उच्चतर सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर। क्वेश्चन नंबर वन वन सेवन पे आइए, कह रहा है कि पौधों में जाइलम डैश के लिए उत्तरदायी होता है। ये जो जाइलम होता है ये जल का परिवहन करता है, याद रखिएगा। कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर कर बताइए कि भोजन का परिवहन कौन करेगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं वन वन एट में कहा जा रहा है कि मनुष्य के यकृत डैश तंत्र का भाग है। तो मनुष्य का जो यकृत है वो उत्सर्जन तंत्र का भाग है। नेक्स्ट सवाल है हमारा वन वन नाइनटीन में आपसे कहा जा रहा है कि श्वसन का नियम डैश के अधीन है। तो श्वसन का नियम जो है वो पॉन्स के अधीन है, अधीन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी पे आइए। वन ट्वेंटी में आपसे कहा जा रहा है नर तथा मादा युग्मकों के मेल से बनी संरचना क्या कहलाती है? राइट आंसर हो जाएगा जैगोट। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा। साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।